पूरी कोशिस कर रही है कि कोई भी मुद्दा को उठाया जाए उसको भुनाने की कोशिस की जाए ताकि जनता तक पैट बनाई जाए बात करें RJD की तो RJD ने भी बेरोज़कारे का मुद्दा उठा लिया अब कॉंग्रस भी से पीछे नजर नहीं आ रहे और कॉंग्रस भी बहते गंगा में हाथ लगाने से बाज नहीं आ रहे कॉंग्रेस ने साफ़तोर पर एलान कर दिया कि अगर उनकी सरकार बनती है तो शिक्षकों के लिए ऐसे स्किम चलाएंगे कि उनका सीधा फायदा शिक्षकों को मिलेगा साफ दोर पर कॉंग्रस के विहार प्रफारी शक्ति सिंक गोहिल ने ये बाते कही हैं कि शिखचको को लेकर हमारे सरकार पहले से ही सोचती आई है शिखचको की जो भी मांग है हर वो मांग पूरी की जाएगी सम्मान के साथ हम शिक्षकों के मुद्दे पर खड़े रहे हैं और हमेशा से खड़े रहेंगे उनको लेकर क्या कुछ प्लान किया जा सकता है उनको कैसे रोजगार दिया जा सकता है उनकी सभी मांगों को कैसे लागो किया जा सकता है वो हम बिल्कुल सोचेंगे बसरते शिप्चाखा में वोट दे क्या कुछ क्या रहे है शक्ति सिंगोई आप खुद सुनिये आज हमने हमारे पूर्व राश्टरपती प्रणाव मुकर जी जी जिन्होंने इस देश के यूनियन मिनिस्टर के तौर पे इस देश के राश्टरपती जी के तौर पे पर खास करके हमारे कांग्रेस पार्टी के पतदर्शक के तौर पे बहुत अच्छा काम किया है और जो किया हुआ काम इत्याक्स में सुनेरे अक्षरों से लिखा जाए आज की दिन हम उनको स्रदान्जली दे रहे हैं साथ साथ आज शिक्षक दिन सरवपलवी दाजा से जी आज में भी हम मनाते हैं दूनों महनुभाव को विहार कांग्रेस परिवार की और से रदासों मन हम समर्पित करते हैं शिक्षक दिन का बड़ा महत्वा रखते हुए जो इस देश में हम शिक्षक दिन मनाते हैं पर मैं आज बिहार में भाजपा और जेडियू की सरकार को कहुँगा कि बिहार में जो शिक्षकों की हालत है उसकी चिंता सरकार करे कहा जाता है कि शिक्षक वो आने वाले नागरी का बनाने का काम करते हैं और इसलिए चानक्य जिने भी जिनका महान स्तार कहा ऐसे शिक्षकों को बिहार में तनखाना मिले इक्वल वर्क इक्वल पे समान काम समान वेतन सम्विधान का सिध्धान होते होए भी उसका पालन ना हो शिक्षक आत्महत्या पे मजबूर हो और कहीं प्रोफेसर्स पे लाठिया चले उनको जहल भेजे यह जो कुशासन चल रहा है हम एक पॉजिटिव रोड मेप के साथ अगले चुनाओं में जा रहे हैं हमारी यह प्रात्रिक्ता होगी कि बिहार के जो ऐसे इस्यूज है उसको हम पहले अड्रेस करेंगे और बिहार की अपनी एक गवरव पूर्ण बात थी बिहार का पूरे देश में दुनिया में एक वजूद था कांग्रिस के शासन में जो वजूद था आज कहीं न कहीं भाजपा जिडियू के शासन में लोग दुखी है तो उनकी टिक करने का काम भी है जनता के आशिरवाद से हमारी सरकार आएगी वो करें